हेलो दोस्तों, welcome back to my channel HORIZON CLASSES। आज के वीडियो में हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे CORPORATE ACCOUNTING FIRST CHAPTER, जो हमारा B.COM 3rd SEM NEP syllabus का एक सब्जेक्ट है CORPORATE ACCOUNTING। CORPORATE ACCOUNTING का first chapter underwriting of shares. Underwriting of shares का इस वीडियो में हम 2 मार्क्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, 5 मार्क्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और 10 मार्क्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे। 2 मार्क्स के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा, 5 मार्क्स में कौन सा क्वेश्चन पूछा जाएगा और उसके क्वेश्चंस भी मैं दूंगा। एग्जांपल के तौर पे क्वेश्चन इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो दूंगा, और 10 मार्क्स में भी किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे मैं आपको बताऊंगा। ये प्रॉब्लमेटिक syllabus है, इसलिए पूरा 5 चैप्टर्स का एक ही वीडियो में इंपॉर्टेंट बनाना थोड़ा नामुमकिन है, इसलिए हम एक एक से करते जाएंगे। और आपके एग्जाम से पहले मैं सारे के सारे वीडियोस जो 5 चैप्टर्स है तीनों सब्जेक्ट के वो कवर करने की कोशिश करूंगा। सो चलिए पहले हम 2 मार्क्स से स्टार्ट करते हैं। चलिए दोस्तों, पहले हम 2 मार्क्स के क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। 2 मार्क्स के क्वेश्चन आपको टोटल 9 क्वेश्चन मुझे इंपॉर्टेंट दिखे। ये 9 क्वेश्चन में आपको कौन सा तो एक या दो आपके एग्जाम में पूछ सकता है। ये 9 क्वेश्चन देखिए, व्हाट इज underwriting है, हु इज अंडरराइटर है, what are the types of underwriting है, फोर्थ है what is complete underwriting, fifth है what is partial underwriting, sixth है what is firm underwriting and what is marked application, what is unmarked application and what is gross liability. ये सारा मैंने इंट्रोडक्शन पार्ट में समझाया था। आप अगर वो वीडियो देखें तो आपको सारा टॉपिक क्लियर हो जाएगा। अगर नहीं भी देखें तो मेरे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे वो वीडियोस, फर्स्ट वीडियो ही मिल जाएगा। प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। ये होगा हमारे सारे 2 मार्क्स के क्वेश्चंस। अब चलिए बढ़ते हैं हमारे 5 मार्क्स के क्वेश्चन की तरफ। सो, दोस्तों 5 मार्क्स में आपको क्या है, 5 मार्क्स में आपको कुछ नहीं है, जो लायबिलिटी फाइंड आउट करना होता है अंडरराइटर्स की, वही आपको 5 मार्क्स में और 10 मार्क्स में पूछा जाएगा। बट 5 मार्क्स में ईजी मेथड्स पूछे जाएंगे। ईजी मेथड जैसे आपके स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा, यहाँ पर आपको दो तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं 5 मार्क्स में। एक तो आपको पूछा जाएगा मार्कड और अनमार्क निकालना, सिर्फ इसमें कुछ नहीं होगा, टोटल अमाउंट दिया जाएगा, मार्क निकालने होता है, उसमें से माइनस आपको अनमार्क निकालने होते हैं, सिर्फ यही करते हो आपको आंसर मिल जाएगा। नेक्स्ट आपको प्रॉब्लम पूछा जा सकता है सरप्लस के ऊपर, जिसमें आपको मार्क निकाल के अनमार्क निकाल के आपको सरप्लस निकालना होता है। ये सरप्लस भी बहुत ईजी है, ये आपको 5 मार्क्स में पूछा जा सकता है। ये, ये आंसर्स आपके हाफ पेज में एक आंसर आ सक-, आ जाता है, तो इसलिए आपको 5 मार्क्स में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सिर्फ मैं आपको इस, इस वीडियो में सिर्फ क्वेश्चन ही नहीं बट के, आ, कि कौन सा कौन सा क्वेश्चन पूछा जाएगा यही नहीं, बट एक एग्जाम्पल दे के भी समझाऊंगा। जैसे आपकी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा, ये फर्स्ट क्वेश्चन है, सिर्फ आपको इसमें मार्क और अनमार्क निकालना है। इस तरह का आपका क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में। अगर जहीं भी आपके बुक में एक तरह के क्वेश्चन मिले आप प्रैक्टिस कीजिए। नेक्स्ट देखिए, जो मैंने कहा, मैंने सरप्लस का भी पूछा जा सकता है, तो सरप्लस का भी क्वेश्चन आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। ये तरह का भी क्वेश्चन आपको आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। सो दोनों क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं। ये दोनों का मैंने एग्जाम्पल भी दे दिया है इस क्वेश्चन का। सो 5 मार्क्स आपके जेब में है जैसा है, प्रैक्टिस कीजिए और आपके 5 मार्क्स आप स्कोर कर लीजिए। नेक्स्ट चलिए हम बढ़ते हैं 10 मार्क्स की तरफ। चलिए दोस्तों, 10 मार्क्स के क्वेश्चंस आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहे होंगे। ये आपको फोर तरह के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे इसमें टेन मार्क्स के अंदर। फर्स्ट तो है फर्म UNDERWRITING के ऊपर, जिसमें आपको पहले मार्क्ड फाइंड आउट करके, अनमार्क्ड फाइंड आउट करके, फर्म UNDERWRITING फर्स्ट माइनस करके, उसके बाद सरप्लस आया सरप्लस निकाल के, उसके बाद प्लस फर्म UNDERWRITING करना होता है। ये आपको फर्म UNDERWRITING पूछा जा सकता है। सेकंड क्वेश्चन आपको UNDERWRITING कमीशन पूछा जा सकता है, जिसमें आपको अंडरराइटर्स का कमीशन कैलकुलेट करना होता है। थर्ड आपको आ, ये आपको मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको पूछा जा सकता है, फिफ्टी परसेंट आपको पूछा जाएगा आपको ये एग्जाम में, जिसका नाम है, इसमें आपको दो बिट दिए जाएंगे। एक तो आपको benefit of firm underwriting is given to underwriter, underwriter को बेनिफिट दिया जाएगा, ये क्वेश्चन है। सेकंड बिट इसमें ही दिया जाएगा, benefit is not given to underwriter, underwriter को बेनिफिट फायदा नहीं देना है। सो ये, ये क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। और एक बात मैं बता दूं, मैं वीडियो करते टाइम भी बनाया बताया था ये चैप्टर करते टाइम कि treat it as marked application और firm underwriting is benefit is given to underwriter same है, और treat it as unmarked application and benefit is not given to underwriter same question है। सो कंफ्यूज ना हो जाइए, अगर वो क्वेश्चन दिया, अगर ये क्वेश्चन नहीं दिया तो अगर शायद आप आउट ऑफ syllabus समझ के छोड़ देंगे। So treat it as mark application और treat it as unmark application same है। और लास्ट क्वेश्चन आपको amount payable on instalments, instalments में पे करते हैं जो भी अंडरराइटर्स जो shares लाते हैं उनके अमाउंट अंडर उनके अमाउंट क्या इंस्टॉलमेंट्स में पे किए जाते हैं, ये आपको एक क्वेश्चन पूछ सकता है। और जैसे मैंने एग्जांपल भी दे रहा था, एग्जांपल भी दे रहा हूँ इस वीडियो में। सो आपको टेन मार्क्स के क्वेश्चन के ऊपर जो मैंने फर्स्ट आपके स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा, ये आपका फर्स्ट है फर्म UNDERWRITING के ऊपर क्वेश्चन। सेकंड आपके स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा अंडरराइटर कमीशन के ऊपर ये क्वेश्चन है। उसके बाद देखिए थर्ड क्वेश्चन है benefit of firm underwriting is given to underwriter और benefit is not given to underwriter, ये क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन भी आपको टेन मार्क्स में पूछा जाएगा। और लास्ट आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा amount payable on instalments, instalments पे पैसे जो पे करते हैं वो भी आपको ये क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। इस तरह के क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए, या तो फिर ये जितने मैंने क्वेश्चन दिए हैं सिक्स क्वेश्चन आपको स्क्रीन के ऊपर दे, दे दिए थे, सो ये अगर ये भी आप अगर प्रैक्टिस करेंगे तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। बट इससे छोड़ के भी जो भी आपके बुक्स में क्वेश्चंस है इस तरह के रिलेटेड आप प्रैक्टिस कीजिए और आपको पूरे मार्क्स इस चैप्टर्स में मिल जाएंगे। इस चैप्टर से आपको नहीं बोले तो भी फिफ्टीन प्लस सेवनटीन मार्क्स रहते हैं। सो आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए और आप ये सेवनटीन मार्क्स आपके स्कोर कर लीजिए इस चैप्टर से। सो आई होप आई होप बच्चों वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और एक बात, मैंने ये जो CORPORATE ACCOUNTING का फर्स्ट चैप्टर है UNDERWRITING OF SHARES, मैंने ये एक्सप्लेन करा था मेरे वीडियोस में, इंट्रोडक्शन पार्ट भी एक्सप्लेन किया था, टू मार्क्स के भी एक्सप्लेन किए थे, फाइव मार्क्स के और टेन मार्क्स के दोनों भी प्रॉब्लम एक्सप्लेन किए थे, जिसका मैं प्लेलिस्ट में प्लेलिस्ट में आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे। सो प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप जाकर देख लीजिएगा। सो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियो सेकंड थर्ड चैप्टर के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते रहेंगे। सो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक यू सो मच बच्चों।